तो जैसा कि कई सारे candidate ने यहाँ पर SSC CGL का जो फॉर्म फिल किया हुआ है और ऐसे में वो लोग यहाँ पर वेट कर रहे हैं SSC CGL 22 के जो एक्जामिनेशन का आप यहाँ पर कई सारे candidate के मन में जरूर से डाउट आ रहा है कि जो यहाँ पर examination का settlement है वो नौंबर में हमको देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा तो आज की इस वीडियो को तुरू सारे information में discuss करने वाला हूँ and सारे जो doubt है उसको भी मैं clear करने वाला हूँ तो आपको इस चैनल को subscribe कर लेना है बैल आइकन को क्लिक कर लेना है ताकि future में जब भी हम वीडियो अप्लोड करें तो उसका notification आपको timeline के according मिल जाए ठीक है आप यहाँ पर आपको पता है SSC CGL के बहुत सारे candidate है वो वेट कर रहे है है ऐसे मैं भी सभी वेट कर रहे है ठीक है जो है सीजियल के examination का तो दीके सबसे पहले तो मैं discuss कर लेता हूं जो यहाँ पर से सीजियल का examination है जो फॉर्म है आपको पता है कि यहाँ पर जो है सब्टमबर में भरवाया गयता है और अक्टोबर तक जो चला हुआ ठीक है आप यहाँ पर कई लोग जरूर से उनके मन में डाउट चला है कि नौवंबर के मन्त में मिलेगा या फिन नहीं मिलेगा आप उ नहीं मिलेगा उनके मन में बहुत सारे से डाउट जल रहे हैं ठीक है तो देखे सबसे पहले तो मैं आपको इक बार डिसकस कर लेता हूं कि जो सीजियल का exam वो लगभग दिसंबर में होना है ठीक है यह तो क्लियर एक दम ठीक है आप बहुत सारे को यहां जो इससे रिलेट आप थार्ड वीक समझ सकते दिसंबर में ठीक है अगर थार्ड वीक तक होगा तो आपको फर्ष्ट वीक या फिर सेकेंड विक दिसंबर के मन्त में ही एडमिट काड से रिलेटेड इंफोमेशन मिल सकती है और नौवंबर मन्त के लिए अगर आपके मिनमें डाउट चला है होगा ना फर्ष्ट या फिर सकेंड वीक से जैसे स्टार्ट होगा आपको वहां पर इंफोमेशन मिल जाईए ठीक है कोई भी होगी चाहे नोटिफिकेशन हो चाहे अडमिट कार्ट रेलीजिंग डेट हो टाइम डेट सिटी कुछ भी हो जो भी इंफोमेशन आपको मंत जो आपक है तो ज heat हो चितने बी मिल जो को चैनल को सब्सक्राब कर लिए लेट से यहां